Bollywood industry के वेटरन एक्टर shatrughan sinha ने बीती 23 जून को अपनी बेटी sonakshi sinha की शादी एक्टर ज़हीर इकबाल के साथ की थी। वहीं shatrughan sinha को लेकर बीते कई दिनों से खबरें आ रही हैं कि वो हॉस्पिटल में एडमिट है। इसके साथ ही shatrughan sinha के हॉस्पिटल में एडमिट होने की वजह भी अलग अलग बताई जा रही है। अब shatrughan sinha के बेटे लव सिन्हा ने एक इंटरव्यू के दौरान क्लियर कर दिया है कि उनके पापा हॉस्पिटल में एडमिट है और उन्होंने इसका कारण भी बताया है। आइए जानते हैं कि लव सिन्हा ने क्या कहा है। shatrughan sinha को लेकर मीडिया रिपोर्ट में कहा जा रहा था कि वो अपने घर पर सोफा से उठते समय गिर गए थे और उन्हें मामूली चोट आई और 2 दिन बाद उन्हें दर्द का एहसास हुआ तो हॉस्पिटल चेकअप के लिए ले जाया गया था। इसके अलावा बताया गया कि shatrughan sinha की हॉस्पिटल में माइनर सर्जरी भी हुई है। इन सभी अटकलों के बीच shatrughan sinha के बेटे लव सिन्हा ने इसके बारे में बात की है और उन्होंने इन सर्जरी की बातों को खारिज करते हुए असल वजह बताई है। लव सिन्हा ने बताया कि पापा shatrughan sinha को वायरल फीवर हो गया था और उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती होकर टेस्ट कराने की सलाह दी गई थी। लव सिन्हा ने बताया कि पापा shatrughan sinha की रूटीन और फुल बॉडी चेकअप कराया गया था और डॉक्टर्स ने उन्हें आराम करने की सलाह दी है। लव सिन्हा ने बताया कि पापा shatrughan sinha अब ठीक है और हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। बताते चले कि shatrughan sinha हाल ही में अपनी बेटी sonakshi sinha और ज़हीर इकबाल की शादी में शामिल हुए थे। इसके बाद shatrughan sinha बेटी और दामाद की वेडिंग रिसेप्शन में भी शामिल हुए थे। shatrughan sinha को लेकर कहा जा रहा था कि वो अपनी बेटी sonakshi sinha के शादी के रिश्ते से खुश नहीं थे, लेकिन उन्होंने बेटी को आशीर्वाद देकर तमाम अटकलों को खारिज कर दिया था। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।